हेलो my dear friends, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ, जो मेरा नया टॉपिक है computer का जीके। जैसे अभी आपने देखा होगा कि अभी एक वैकेंसी निकली है जो है पटवारी की। देखिए वैकेंसी का तो काम निकलना, लेकिन आजकल अगर आप कोई भी वैकेंसी में फॉर्म फिल करते हैं तो उसमें computer का जीके अवश्य आता है। तो आज मैं आप लोगों के सामने 50 जीके computer के 50 जीके आपके सामने शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि आप कैसे हल करें। क्योंकि देखिए आजकल कोई भी फील्ड में फॉर्म फिल करिए, अगर आपने कभी भी computer के उसमें पेपर दिया होगा तो देखिए उसमें बहुत ही क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही कठिन आते हैं। तो आज मैं आपकी जो टॉप 50 क्वेश्चन आपके सामने शेयर करूंगा और हल करूंगा। अगर आपको इसकी पीडीएफ भी चाहिए तो मैं आपको बताऊंगा कि इसकी आपकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी। ठीक, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने प्यारे दोस्तों की भी शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी थोड़ा फ़ायदा हो जाए। ठीक, चलिए दोस्तों और हम सीखते हैं computer के 50 जी के क्वेश्चन। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, मैं आपको सिखाता हूँ। अब देखिए मेरा, चलिए हम देखते हैं मेरा जो पहला क्वेश्चन कौन सा है। अब देखिए इसमें मेरा पहला क्वेश्चन है, मेरा पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, निम्नलिखित में से किसे computer का पितामह कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि computer के बाप मतलब पिता, computer के पितामह, जैसे आपको पता होगा कि हर सबका बाप होता है, उसी तरह computer का भी बाप होता है, जिसका नाम है, देखिए मैंने आप इसकी फ़ोटो भी लगा दी, अगर आप लोग पहचान रहे हो तो फ़ोटो से ही पहचान जाओगे। उनका क्या नाम है, चार्ल्स बेबेज नाम है। क्या अगर मान लो क्वेश्चन आता है कि जनक कौन है, पिता मैं क्या, फादर कौन है, तो क्या बोलोगे आप लोग, चार्ल्स बेबेज computer के पिता बोला जाता है। ठीक ना, इन्होंने computer की खोज की थी इसलिए इनको मतलब पितामह कहा जाता है। ठीक, अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer का हिंदी नाम क्या है। अब देखिए हमारा आपसे पूछा जा रहा है computer का हिंदी नाम। देखिए जो आपका computer है, अभी आप लोगों ने देखिए जो मेरा computer है, इसको तो computer अंग्रेजी में computer बोलते हैं, लेकिन हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में इसको बोला जाता है संगणक। ध्यान में जरूर रखिएगा, इसको हिंदी में संगणक बोला जाता है। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सीपीयू का क्या अर्थ है। अब देखिए यहाँ पर एक सीपीयू होगा जो computer का एक पार्ट होता है, आपको पता होगा computer का एक पार्ट है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो मतलब computer का ब्रेन भी कहा जाता है इसे। तो इसका फुल फॉर्म क्या हो, फुल फॉर्म क्या होता है, तो फुल फॉर्म देखिए, देखिए इस तरह सी हो गया, इस तरह पी हो गया और ये आपका यू हो गया। तो इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका फुल फॉर्म होगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। पहला, पहले को लॉक कर दीजिए, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका फुल फॉर्म होगा। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, देखिए हमारा फोर्थ नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा डब्लू डब्लू का सही रूप है। अब देखिए यहाँ पर आपसे डब्लू डब्लू का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, डब्लू डब्लू का, तो आप लोग क्या बताओगे, वर्ल्ड वाइड वेब आपका चौथा नंबर होगा, वर्ल्ड वाइड वेब, ना कि ये तीनों। अब देखिए यहाँ पर मैं एक और ट्रिक बताता हूँ इसको याद करने का, डब्लू डब्लू का। देखिए जो देखिए जो वर्ड है इसमें पाँच वर्ड है, वाइड में चार और वेब में तीन, तो आपसे याद हो जाएगा पाँच चार तीन। ध्यान में रखना, इसमें पाँच, इसमें चार, इसमें तीन, तो वर्ल्ड वाइड वेब याद हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्लू डब्लू के आविष्कारक तथा संस्थापक कौन है? अब यहाँ सबसे पूछा जा रहा है कि डब्लू डब्लू के आविष्कार, इनका इन डब्लू डब्लू का आविष्कार किसने किया है? देखिए मैंने यहाँ पर उनकी फ़ोटो भी लगा दिया, अगर आप लोग फ़ोटो से पहचान रहे हो तो सही बात है। तो बताइए कौन से होंगे? इनका नाम है बिल गेट्स से हैं, जो डब्लू डब्लू के आविष्कारक है। तो कौन से लॉक होगा? सेकंड नंबर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? अब यहाँ से पूछा जा रहा है कि कौन सी ऐसी सूचना है जो शब्दावली नहीं है, कौन सी शब्दावली? प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है। देखिए साइबर, अपलोड, मोडेम, ये तीनों हैं, लेकिन जो आपका प्रकाश भंडारण है ये आपका शब्दावली नहीं है, तो इसमें कौन सा लॉक होगा? थर्ड नंबर। ठीक, इजी है। देखिए मैं आपको कितने अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक computer का आविष्कार किसने किया? अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि देखिए जो आपका इलेक्ट्रॉनिक computer है, वैसे तो देखिए जो computer का अगर आविष्कार पूछा जाता है तो क्या बोलोगे? चार्ल्स बेबेज। लेकिन अगर पूछा जाता है कि इलेक्ट्रॉनिक computer का, तब लोग क्या बोलोगे बबुआ लोग? एलम एम ट्यूरिंग। कौन से? Alan M Turing. देखिए इसकी फोटो भी लगा दिया है ताकि आप लोग पहचान जाओ। ठीक, कौन से हो गए? Alan M Turing. इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय computer में क्या था? अब देखिए जो पहले computer थे उसमें क्या था, मतलब इलेक्ट्रॉनिक रूप में क्या था, तो उसमें क्या था? आपके बल्ब लगे होते थे। क्या? बल्ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है जिसे आमतौर पर computer का ब्रेन कहते हैं? अब देखिए यहाँ पर कितना अच्छा क्वेश्चन आया है कि कौन सी हार्डवेयर। अब देखिए हार्डवेयर क्या है, जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, तोड़ फोड़ सकते हैं, वो आपकी हार्डवेयर चीज़ें कहलाती है, मतलब बाहरी चीज़ें हार्डवेयर कहलाती है, और जो उसके अंदर होते हैं वो सॉफ्टवेयर होते हैं। तो यहाँ पर आपसे हार्डवेयर पूछा जा रहा है, तो computer का कौन सा भाग है? तो देखिए आपके सीपीयू, जो सीपीयू होता है इसको ब्रेन कहते हैं computer का। अब देखिए चारों में हिसाब से बन जाएगा कि जो आपका सीपीयू हो computer का ब्रेन कहा जाता है। ठीक, ये मेन पार्ट होता है, मेन पार्ट होता है computer का। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? अब देखिए मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुपम क्या है? What is the Anupam? अब देखिए यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर computer रख दिया है, ये जो computer है इसको बोला जाता है अनुपम। अब ये कौन सा computer है आप लोग बताइए, कौन सा computer है ये? ये आपका सुपर computer है। तो अनुपम क्या है? एक सुपर computer है। कितना इजी क्वेश्चन है, देख लीजिए, मैंने आपको अच्छे तरीके से समझा दिया। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है, चलिए सेकंड क्वेश्चन में, कौन सा भाषा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर computer है? अब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा वो जो सुपर computer है किस मतलब किस भाषा किस अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित किया गया था? कौन सा अनुसंधान है? अनुपम। जो अभी मैंने ऊपर ही देखो आपको बताया अनुपम क्या है, वही अनुपम होगा जो सुपर computer को विकसित किया है अनुसंधान केंद्र द्वारा, ठीक ना, अनुपम है गया।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक computer की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है। अब देखिए यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो एक बाइट होता है वो क्या किस किस से मिलकर बना होता है, तो क्या बताओगे आप लोग? आठ द्विधारी अंकों का। अब देखिए यहाँ पर द्विधारित होगा, लेकिन ये ध्यान में रखना कि आठ होगा, क्या होगा? आठ ना कि दो होगा, ठीक ना। यहाँ पर लोग बौखला जाती हैं, ठीक, तो बौखलाना मत, ध्यान में रखना। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, इंस्ट्रक्शन के उस समूह का क्या कहते हैं जो computer को बताता है कि क्या करना है। अब देखिए यहाँ सबसे पूछा जा रहा है कि इंस्ट्रक्शन के समूह को क्या कहते हैं जो computer को बताता है कि क्या करना है, मतलब computer को कौन सा आदेश देता है, कि मतलब इंस्ट्रक्टर देता है कि प्रोग्राम देता है, कंपाइलर, मेंटर, कौन देता है? देखिए जो आपका computer है इसे आदेश कौन देगा? प्रोग्राम देता है। कौन सा? प्रोग्राम, ध्यान में रखना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजिटल computer का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए अब जब आपका डिजिटल computer या आपका डिजिटल computer है, इसका हम किस लिए यूज करते हैं, इसका यूज क्या है? देखिए मापन है कि ऑपरेटिंग की यांत्रिकी है, इसका नहीं, आपका पहले को लॉक करिए, गणना करने के लिए हम यूज करते हैं। किसके लिए? गणना करने के लिए डिजिटल computer का यूज करते हैं, ध्यान में रखना, ठीक। Note the computer, sorry note the note the question. इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer के विद्युत तथा इलेक्ट्रॉनिक भाग क्या कहलाते हैं। अब यहाँ सबसे पूछा जा रहा है computer के विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक ऐसे कौन से भाग है computer के जो इलेक्ट्रॉनिक्स चलते हैं, मतलब बिजली से चलते हैं। अब देखिए सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर तो चलेगा नहीं, हार्डवेयर मेमोरी तो चलेगा नहीं, इनमें से कोई, ये देखिए तीनों में से ये तीनों कोई नहीं होगा। लेकिन देखिए जो हार्डवेयर चीज़ें होती है वो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स से चलती है, जैसे कीबोर्ड, माउस, मतलब बाहरी चीज़ें हार्डवेयर होती है, तो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स चलाते हैं, तो आपका कौन से भाग हो गए? हार्डवेयर भाग होते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक्स चलते हैं। तो आपको इसमें सेकंड नंबर क्वेश्चन सही होगा, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, सर्वाधिक प्रयोग में लाई जाने वाली इनपुट डिवाइस क्या है। अब देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सी डिवाइस है इनपुट डिवाइस, जिसको मतलब जिसके माध्यम से हम आदेश देते हैं computer में, ऐसी कौन सी डिवाइस है जो सबसे ज़्यादा यूज होती है। तो कौन सी होती है? देखिए मैंने यहाँ पर देखिए उसका चित्र चित्र भी रख दिया है, पिक्चर है, इसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? कीबोर्ड। ये ध्यान में रखना, कीबोर्ड होता है जो इंपॉर्टेंट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस, ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउस कौन सी डिवाइस है। अब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि माउस, जो आपने माउस देखा होगा, देखिए जो माउस है आपकी कौन सी डिवाइस है, ठीक, जो आपके computer का एक पार्ट ही है माउस, कौन सी डिवाइस है, तो आप लोग क्या बोलोगे, इनपुट डिवाइस है, क्योंकि जो आपका माउस और कीबोर्ड ये दोनों इनपुट करती हैं, मतलब computer को आदेश देने का काम करती है, तो ये दोनों आपके इनपुट डिवाइस होती हैं। और जो आपका मॉनिटर होता है वो आपका आउटपुट डिवाइस है, और जो आपका सीपीयू है वो प्रोसेसिंग डिवाइस है, ये ध्यान में ज़रूर रखना, ठीक ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओ सी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? देखो भैया लोग यहाँ से पूछा जा रहा है कि ओ सी आर का फुल फॉर्म। अब देखिए यहाँ से इसको क्या बोलोगे, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन, ये फर्स्ट नंबर होगा आपका, ध्यान में रखना, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर द्वारा प्रिंटिंग किसके माध्यम से की जाती है? अब देखिए यहाँ पर बिंदुओं, रेखाओं, अक्षरों, ये सभी, मतलब देखिए जो आपके प्रिंटर है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, इसमें कैसा प्रिंटर होता है कि बिंदुओं, रेखाओं, कैसा प्रिंटर होता है, कैसा प्रिंटर होता है, बिंदुओं द्वारा प्रिंटर होता है। जो आपके यहाँ पर डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, बिंदुओं ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए एल यू का कार्य क्या होता है? अब देखिए यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि जो ए एल यू होता है, देखिए जो आपकी सी पी यू में ही ए एल यू लगा होता है, जैसे ए एल जो ए एल यू होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, इसका कार्य क्या होता है, ये कौन सा कार्य करता है? जो आपका ए एल यू होता है ये आपका कार्य करता है गणितीय गणनाएं व तुलना करना, मतलब गणितीय गणनाएं करता है आपका ए एल यू कार्य करता है, ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी पी यू का वह भाग जो computer के सभी भागों के कार्य पर ध्यान रखता है। अब देखिए यहाँ आपसे देखिए पूछा जा रहा है कि computer का देखिए सॉरी सी पी यू, यहाँ पर देखिए मैंने सी पी यू रखा है, इसका ऐसा कौन सा भाग है जो सभी कार्यों पर ध्यान रखता है। देखिए आपका जो मदरबोर्ड हो गया तो इंपॉर्टेंट है, ये तो होगा नहीं, ए एल यू ये भी तो नहीं होगा, ये, ये मैंने अभी आपको एल यू को बताया, एल यू क्या करता है, गणितीय गणनाएं करता है, ये सभी ये तो होगा नहीं, तो कौन सा होगा आपका कंट्रोल यूनिट। सेकंड नंबर को लॉक कर दीजिए। कंट्रोल यूनिट जो होता है आपके सभी कार्यों पर ध्यान रखता है, नज़र रखता है, ठीक ना, को कौन कैसा कार्य कर रहा है, सिंपल, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट आपके इक्कीस क्वेश्चन हल हो चुके हैं, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेमोरी की क्षमता किसमें नापी जाती है? जो आपकी मेमोरी होती है, देखिए यहाँ पर ये मेमोरी है, इसकी क्षमता किसमें नापी जाती है? तो किसमें नापी जाती है? बिट में नहीं, ना बिट, ना बाइट में, ना किलोबाइट में। आपका किसमें आंसर जाएगा? मेगाबाइट में। जरूर ध्यान में रखना, नोट कर लीजिएगा, ठीक। मैं, मैं आपको इसकी पीडीएफ भी दूंगा, अगर आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि आपको इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना और अच्छे से देखना, वीडियो को बीच में स्किप मत करना, ठीक ना। अपने दोस्तों को भी शेयर करना ताकि उनका भी भला हो जाए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर, डॉट डॉट में सभी डाटा और प्रोग्राम स्टोर किए जाते हैं। अब देखिए आपको जो प्रोग्राम है, डाटा है, फाइल वगैरह आप कहाँ स्टोर करते हैं? computer में कहाँ पर स्टोर करते हैं? कि मेमोरी में, कि रजिस्टर में, कि इनपुट में, आउट में। इनपुट आउटपुट तो होगा नहीं, रजिस्टर भी होगा नहीं, किसमें होगा? मेमोरी में आप डाटा है क्या स्टोर करते हो, ध्यान में रखना। नेक्स्ट कौन सा होगा आपका? फर्स्ट नंबर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer बंद होने पर डॉट डॉट के डाटा नष्ट हो जाते हैं। अब देखिए जब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जब आप computer को बंद करते हैं तो आपको मतलब किस, किस मतलब किस भाग से आपका डाटा नष्ट हो जाता है। हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क देखिए आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, इससे आपका डाटा तो नष्ट होगा नहीं, इनपुट तो होगा नहीं, आउटपुट तो होगा नहीं, तो कौन सा होगा आपका? थर्ड नंबर, मेन मेमोरी। जो आपकी मेमोरी होती है, इससे जब आप computer को बंद कर देते हैं तो आपका डाटा नष्ट हो जाता है, क्योंकि आपकी अस्थायी मेमोरी होती है, ठीक ना। इसमें मतलब मेन मेमोरी का हम काम करते हैं डाटा में एडिटिंग करने के लिए, ठीक ना।
ध्यान में रखना। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम आई सी आर का पूर्ण रूप क्या है? एम आई सी आर का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, तो क्या होगा इसका? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन पहला होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महंगा computer कौन सा है? अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा computer है जो सबसे तेज है, सबसे बड़ा है और सबसे महंगा है। देखिए मैं यहाँ पर आपको उसकी फ़ोटो भी दिखा रहा हूँ, अगर आप लोग पहचान रहे हो तो आप लोग बता दीजिए कि कौन सा होगा। तो कौन सा होगा आपका ये सुपर computer, जो बहुत ही सुपर होता है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही तेज, बहुत ही फास्ट वर्क वर्क करता है, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोम का पूर्ण रूप क्या है? अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि रोम का फुल फॉर्म। ऐसे देखिए जो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह क्वेश्चन बहुत ही बार आते हैं। जैसे मान लो किसी का फुल फॉर्म पूछा, जैसे एम आई सी आर का हो गया और रोम का हो गया, तो रोम का क्या फुल फॉर्म होगा? रीड ओनली मेमोरी होता है। ये जो रोम का काम है computer में लगा रहता है, ये सिर्फ मेमोरी को रीड करता है और कुछ नहीं करता है। ठीक, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो computer होता है उसकी सबसे छोटी इकाई क्या होती है? बिट होती है। ध्यान में जरूर रखना, तीन वर्ड का, तीन शब्दों का होता है, सबसे छोटी इकाई बिट होती है, ना कि बाइट। यहाँ पर लोग कंफ्यूज आ जाते हैं, तो यहाँ पर क्या करोगे? बिट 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 याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer की स्थायी स्मृति को क्या कहती है? अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि computer की स्थायी स्मृति क्या है जो ध्यान रखती है, तो कौन सी है? स्थायी मेमोरी, मतलब जिसको जो बता दिया गया है सिर्फ वही कार्य करती है और दूसरा कार्य नहीं करती है। तो आपकी कौन सी मेमोरी कहलाती है? रोम कहलाती है, रीड ओनली मेमोरी। ये जो मेमोरी है ये इसको जो बता दिया गया है सिर्फ वही काम करेगी और दूसरा काम नहीं कर सकती है, ठीक ना। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली पहली computer भाषा कौन सी विकसित की गई थी? अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जब आप computer, जब मतलब सबसे पहला computer यूज किया गया था तो उसमें कौन सी भाषा का यूज किया गया था? तो कौन सी भाषा यूज किया गया था? फोर फोरट्रान। यहाँ पर सबसे पहली फोरट्रान भाषा का यूज किया गया था, इसमें आपका थर्ड नंबर होगा, ना कि और कौन, ठीक ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि लेजर प्रिंटर में कौन सा प्रकार प्रयुक्त होता है, तो आप लोग क्या बोलोगे? फर्स्ट नंबर अर्धचालक, ध्यान में रखना, ना कि उत्तेजयी, ये सभी नहीं होंगे। कौन सा होगा? अर्धचालक लेजर होगा, ठीक। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त एकक यूनिट है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो आपके डाटा की गति आप किसमें नापते हैं, मतलब देखिए छोटी इकाई तो बिट होती है लेकिन सेकंडों में नापी जाती है, तो उसका क्या होगा? फोर्थ नंबर बिट प्रति सेकंड होगा, ठीक, लॉक कर दीजिए फोर्थ को। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला computer किसने बनाया था? अब यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी से बन जाएगा। इन्होंने बनाया है, जहाँ पर आप लोग फोटो देख रहे हो ना, तो इनका नाम भी पता होगा, नाम क्या है? चार्ल्स बैबेज है, जो इन्होंने ये वाला computer बनाया था, देख लीजिए, जो बहुत ही मतलब बहुत ही बड़ा था देखने में, जो computer के बराबर, मतलब सॉरी, जो मतलब कमरे के बराबर रहता था। इन्होंने किसने बनाया है? चार्ल्स बैबेज ने पहला computer बनाया था, जिन्हें पिता कहा जाता है। मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, इन्हें मतलब computer का पिता बोला जाता है, जनक, फादर, कुछ भी बोल दो, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी यंत्र सामग्री नहीं है? अब यहाँ से पूछा जा रहा है कि मतलब computer में कौन सी सामग्री नहीं है। माउस तो है computer का, प्रिंटर भी है, कीबोर्ड भी है, लेकिन जो प्रचालन तंत्र है ये आपका नहीं है, सामग्री नहीं है computer का। मतलब कौन कौन से सामग्री आपके computer में आते हैं, तो प्रचालन तंत्र नहीं आता है, ध्यान में रखना, नोट कर लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer के लिए आईसी चिप आमतौर पर बनाए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आईसी चिप एक लगी होती है आपके computer में, वो किसके बनाए जाते हैं? कि शीशा के, कॉपर के, क्रोमियम के, सिलिकॉन के। ये देखिए आपकी आईसी चिप है, तो जो आपकी आईसी चिप है ये आपकी सिलिकॉन के बनाए जाते हैं। फोर्थ नंबर को लॉक कर दीजिए, कौन सा होगा? सिलिकॉन होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, computer वायरस केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो मुख्यतः नष्ट करते हैं। अब देखिए आपको पता होगा कि वो जो एक वायरस होता है, computer में एक वायरस होता है जो किसको नष्ट करेगा, मतलब हार्डवेयर करेगा कि आंकड़ों का उपकरणों को, इनको नहीं करेगा, आपके प्रोग्राम को करता है। जो आप उसमें प्रोग्राम फाइल और रखे हो ना सॉफ्टवेयर, उसको ख़राब करता है। कौन सा ख़राब करता है? आपका वायरस, computer वायरस होता है। तो इसलिए अपने computer में एक एंटीवायरस जरूर रखिएगा, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट के पते में पद एच टी टी पी का सही विस्तृत रूप है। अब यहाँ पर आपसे एच टी टी पी का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा आप लोग बताइए। इसका फुल फॉर्म होगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, इसका फुल फॉर्म होता है, ध्यान में रखना, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। हायर नहीं, ये तीनों नहीं होंगे, ध्यान में जरूर रखना, hyper text transfer protocol. Next question है, निम्नलिखित में से उस यंत्र का नाम बताइए जो computer को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है। अब बताइए ऐसा कौन सा, मतलब ऐसा कौन सा यंत्र है जो आपके computer को टेलीफोन से जोड़ता है? तो कौन सा यंत्र होगा आपका? मॉडेम होगा। मॉडेम जरूर ध्यान में रखना, एक मॉडेम होता है जो आपको computer के टेलीफोन से ऐड करता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer सिस्टम के किस भाग को भौतिक रूप से स्पर्श किया जा सकता है? अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि computer का ऐसा कौन सा भाग है जिसे आप भौतिक रूप से मतलब टच कर सकते हो, छू सकते हो, तोड़ फोड़ सकते हो। भौतिक रूप का यही होता है कि भौतिक रूप से टच कर सकते हो। तो हार्डवेयर हो गया, हार्डवेयर होगा, इसका इसका आंसर कौन सा होगा? हार्डवेयर होगा। सॉफ्टवेयर को आप टच नहीं कर सकते, ना कि डाटा को, ना ऑपरेटिंग सिस्टम को, इन तीनों को आप टच नहीं कर सकते। लेकिन जो हार्डवेयर होते हैं जैसे सीपीयू, माउस, कीबोर्ड, सभी हार्डवेयर हैं, इनको आप टच कर सकते हो, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? अब देखिए जो आपका डॉट मैट्रिक्स है ये आपका प्रिंटर है, ध्यान में रखना। ये देखिए आपका जो प्रिंटर है ये डॉट मैट्रिक्स एक प्रिंटर है, तो किसका एक प्रकार है? प्रिंटर का। थर्ड नंबर को लॉक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer में बिल्ट परमानेंट मेमोरी क्या कहते हैं?
अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि आपकी कौन सी मेमोरी है जो परमानेंट बिल्ड रहती है, मतलब जिसको एक बार बता दिया गया है सिर्फ वही कार्य करेगा। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता, बहुत बार मैंने आपको बता चुका हूँ, फिर भी मैं उसको रिपीट कर रहा हूँ। तो आप लोग क्या बोलोगे, जो रोम होती है आपकी रीड ओनली मेमोरी, इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है तो लिख लेना रीड ओनली मेमोरी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा हार्डवेयर पार्ट नहीं है। देखिए जो प्रोसेसर, ये प्रोसेसर आपका हो गया, प्रिंटर, ये आपका प्रिंटर हो गया, ये माउस, ये माउस हो गया, ये तीनों आपके हार्डवेयर पार्ट हैं। लेकिन जो जावा है आपकी लैंग्वेज है, ये आपका हार्डवेयर नहीं है, ये प्रोग्राम है, एक प्रोग्राम है, ठीक। तो इसमें कौन सा नंबर होगा, फोर्थ नंबर को आपका सही होगा। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताता हूँ। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होते हैं। अब देखिए आपने देखा होगा सीपीयू, सीपीयू में आपके तीन यूनिट, जो तीन ही बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है कंट्रोल होता है, एक मेमोरी होता है, और जो तीसरा है, तीसरा आपका होता है अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। ये होता है अर्थमेटिक लॉजिक आपका, इसको ध्यान में जरूर रखिएगा, सीपीयू बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्न होता है, ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डाटा भेजने के लिए कौन सी डाटा संचार विधि प्रयुक्त की जाती है। एक ही समय में, जैसे मान लो मुझे और आपको दोनों को एक समय पे दोनों को डाटा भेजना है, तो कौन सी विधि का यूज किया जाता है, तो कौन सी विधि है, फुल डुप्लेक्स। कौन सा होगा, फुल डुप्लेक्स। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से समस्त संग्रहण उपकरण है सिवाय। अब देखिए हमारे आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसी कौन सी डिवाइस है, मतलब कौन कौन सी स्टोरेज डिवाइस है सिवाय एक को छोड़ के, तो कौन सी है आपकी ड्राइव, ये तो मान लीजिए स्टोरेज है, फ्लॉपी भी है और हार्ड डिस्क भी डिवाइस वो स्टोरेज है, लेकिन जो प्रिंटर है आपकी आउट भी डिवाइस है, तो आपका ये फर्स्ट नंबर सही होगा, ठीक। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम कंपोनेंट computer का मस्तिष्क हो जाता है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि computer का कौन सा पार्ट है, कौन सा कंपोनेंट है जो जिसे मस्तिष्क बोला जाता है, तो सभी से बन जाएगा। देखिए जो सीपीयू होता है ये computer का मस्तिष्क हो जाता है, तो उसका कौन सा नंबर होगा, सेकंड नंबर, सीपीयू को लॉक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है। अब देखिए जो आपके प्रिंटर है computer का, ये कौन सी डिवाइस है, इनपुट आउटपुट प्रोसेसिंग, कौन सी डिवाइस होगी, मैंने आपको बता दिया ना, आउटपुट डिवाइस, क्योंकि आपको कोई भी प्रिंट करते हो तो आपको देता है ना कि लेता है, ठीक ना, मतलब जो देता है वो आउटपुट हो गया, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जो computer है आपका कौन सा कार्य नहीं करता है। देखिए इनपुटिंग काम करता है, प्रोसेसिंग का भी काम करता है, कंट्रोलिंग का भी काम करता है, लेकिन जो अंडरस्टैंडिंग है ये काम नहीं करता है आपका computer, ध्यान में जरूर रखिएगा। तो कौन सा होगा आपका, फोर्थ नंबर होगा, इसको ध्यान में रखिएगा।
ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, और जो देखिए यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। तो देखिए यहाँ पर आपका जो माउस है, प्रिंटर है, मॉनिटर है, ये तीनों आपके हार्डवेयर चीज़ें हैं। देखिए यहाँ पर माउस हो गया, प्रिंटर, मॉनिटर आपके हार्डवेयर चीज़ें हैं, लेकिन जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये आपका सॉफ्टवेयर है। ये क्या सॉफ्टवेयर है, ध्यान में जरूर रखना। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे आपके फ़ोन में एक सॉफ्टवेयर होते हैं, एंड्रॉयड से एंड्रॉयड होता है ना, उसी तरह एक computer का सॉफ्टवेयर है ऑपरेटिंग सिस्टम ओ एस, जिसके नाम से जानते हैं शॉर्टकट। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो अंतिम है, लास्ट है, अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते computer किस प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा computer है जो बहुत ही सस्ता होता है, बहुत ही छोटा होता है, लोग बहुत यूज करते हैं, तो कौन सा computer होगा। देखिए यहाँ पर छोड़ रखा भी है, आप लोग इसका नाम जानते हो तो मेरे को बता दीजिए। इसका नाम है माइक्रो computer. ये आपका कौन सा होगा, थर्ड नंबर को लॉक कर दीजिए। आपका जो माइक्रो computer है बहुत ही ईजी, बहुत ही सस्ता होता है, बहुत ही छोटा होता है, इसको बहुत ही मतलब बहुत ही बजट इसका कम होता है, ताकि ताकि मतलब घर मतलब सभी घरों में पाया जाता है। आजकल देखिए आजकल यूज नहीं होता है, लेकिन सस्ता सभी लेकिन सस्ता सबसे माइक्रो computer ही होता है। देखिए मैंने आपको 50 क्वेश्चन इतने अच्छे तरीके से आपको मैंने रीड कराया है, स्टडी कराया है। अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप लोग मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको इसको फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी। बस आपको सिंपली टेलीग्राम में जाना है और आपको सर्च करना है computer master at the rate Shailesh, जहां पर आपको देखिए मेरा लोगो है, कम मेरे youtube channel का लोगो है, जहां पर आपको ये चैनल मिलेगा, मतलब सॉरी आपको ये लोगो दिखाई देगा, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर आपको इसकी फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी, जहां पर आप अपने computer के जीके को computer के जीके को थोड़ा उसमें इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। अगर आपको मेरे Facebook page को भी फॉलो करना हो तो उसको भी फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पर आप सर्च करेंगे तो आपको ये लोगो दिखाई देगा, आप लोग सिंपली फॉलो कर सकते हैं। तो मैंने आपको देखिए इतने अच्छे तरीके से स्टडी कराया है कि कोई भी इस वीडियो को देख के, चाहे छोटा बच्चा हो, वो भी आसान तरीके से समझ जाएगा। ठीक ठीक, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर शेयर करिएगा और लाइक करिएगा, और अपने दोस्तों प्यारे दोस्तों को भी ज़रूर भेजिएगा ताकि उनका भी भला हो जाए। वो लोग भी देखिए वैकेंसी, बहुत सारी वैकेंसी निकलती है और हर वैकेंसी में computer computer का जीके अवश्य आता है, तो अपने computer के जीके में थोड़ा इम्प्रूवमेंट लाइए और इसमें एक्सपर्ट बनिए।